Hello friends, welcome back to my YouTube channel schooling classes. आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि जो भी स्वामी आत्मानंद नए स्कूल खुले हैं उसमें ऑनलाइन आवेदन आप लोग अपने मोबाइल से ही कैसे कर पाएंगे और कैसे जो फॉर्म है उसको ही प्रिंट करके आप लोग जाकर जमा कर पाएंगे। ठीक है, इस वीडियो में हम लोग मोबाइल से स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल का फॉर्म भरना सीखेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आप लोगों का जो स्वामी आत्मानंद स्कूल है उसमें का जो फॉर्म भरने का डेट है वो 1 जुलाई से 15 जुलाई 2022 तक किया गया है। ठीक है, अभी जो जो भी ऐसे नए स्कूल खुले थे जिसमें Admission प्रोसेस नहीं हुआ था, बहत्तर अभी नए स्कूल खुले हैं जिसमें हर क्लास के लिए 50-50 सीटें हैं। आप लोग आसानी से आवेदन कर पाएंगे और आसानी से इन स्कूलों में Admission पा लेंगे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं हम लोग आवेदन कैसे कर पाएंगे। सबसे पहले हम लोग को गूगल में जाना होगा। ठीक है, गूगल में जाना होगा। गूगल में हम लोगों को जाने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप लोगों को लिखना है cg school dot in, फिर यहाँ से आप लोग को ये स्लैश यूज करना है, फिर उसके बाद सिम्स यूज करना, मतलब S Swami Atmanand S E A M S SAEMS. ठीक है, फिर इसको ओके कर देना आप लोगों को। जैसे ही ओके करेंगे आपके सामने एक ये पहला वाला जो ऑप्शन है ये आएगा, जहाँ पे C G school dot in S A E M S student लिखा हुआ होगा। इस पर आप लोग क्लिक करेंगे। जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे आपके सामने एक पेज ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ पे पेज ओपन हो गया। आप लोग जिस डिस्ट्रिक्ट से भी आते हैं, ठीक है, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पे मीडियम है, यहाँ पे स्कूल है, क्लास है, मोबाइल नंबर है। ठीक है, आप लोग जिस भी डिस्ट्रिक्ट में आते हैं वहाँ पे आप लोग उसके अकॉर्डिंग आप लोग सर्च कर लेंगे। जैसे मैं दुर्ग में, तो दुर्ग से मैं इसको सेलेक्ट कर लिया। दुर्ग के बाद आप लोगों को हिंदी मीडियम में प्रवेश लेना है कि English मीडियम में प्रवेश लेना है ये देखना होगा। ठीक है, तो मैं English मीडियम में यहाँ पे टिक किया हूँ। आप लोग अगर हिंदी में लेना है तो हिंदी में टिक कर सकते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है स्कूल, सेलेक्ट स्कूल में आप लोग जाएंगे। यहाँ पे आप लोग को जिस जो भी नए अभी स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल खुले हैं उनके यहाँ पे आप लोगों को लिस्ट दिख जाएंगे, पुराने नहीं दिखेंगे। यहाँ पे देखिए, अगर मैं यहाँ पे इस स्कूल में Admission करना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं उसको ओके कर दूंगा। जैसे ही ओके करेंगे फिर उसके बाद क्लास आएगा। देखिए थर्ड नंबर पे है आप लोगों का, फोर्थ नंबर पे क्लास। यहाँ पे आप जिस भी क्लास के लिए चाहते हैं, नर्सरी से लेकर पूरा आप लोगों का बारहवीं तक का है। मान लीजिए मैं क्लास फाइव में चाहता हूँ, मैं आप क्लास फाइव में ओके करूँगा। जैसे ही आप ओके करेंगे यहाँ पे आपको दो तीन चीज़ें अच्छे से पता चल जाएंगी। पहला है टोटल सीट कितना है, फिल कितना हुआ है और खाली कितना है, और टोटल अभी अप्लाई कितने लोग कर चुके हैं। ठीक है, अभी तक देखिए इस स्कूल में जिसमें मैं अप्लाई करने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पे पचास सीट है।
एक भी अभी तक आवे-, आवेदन नहीं है, पूरा का पूरा खाली है और टोटल फील मतलब अभी तक इस स्कूल में कोई भी अप्लाई नहीं किया है, ठीक है। ये सभी चीज़ें आपको तुरंत वहीं पे मिल जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आप लोग यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, जैसे कि मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद आप लोग गेट ओटीपी पर यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने के बाद, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालने के बाद गेट ओटीपी पर आप लोग क्लिक करेंगे, ठीक है। चलिए मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ यहाँ पे। जैसे ही आप लोग ओटीपी सेंड करेंगे तुरंत आपके मोबाइल में एक ओटीपी आ जाएगा, जो कि यहाँ पे देखिए लिखा हुआ आ रहा है OTP has been sent your mobile number apply admission. ये देखिए यहाँ पे आप लोगों को आत्मानंद जो स्कूल में आप लोग छावनी में, जैसे छावनी में अप्लाई किया हूँ तो वहाँ का शो हो जा रहा है। जैसे ही अब, अब आप लोगों को आगे क्या करना है, फिर आपको यहाँ पे देखिए क्या दिखेगा, ओटीपी आपके मोबाइल में आ चुका है। फिर यहाँ पे लिखा हुआ स्टूडेंट नेम, आप लोग यहाँ पे अपने स्टूडेंट का नाम लिखेंगे, जो भी आपका नाम है। यहाँ पे आप अपने फादर का नाम लिखेंगे। यहाँ पे आप लोग गर्ल्स हैं कि बॉयज़ हैं आप लोग उसको टिक करेंगे। उसके बाद आप लोगों को नीचे आना होगा। यहाँ पे आप लोगों को डेट ऑफ बर्थ दिख रहा होगा, डेट ऑफ बर्थ में जाएंगे, यहाँ पे आप लोग टिक करेंगे। यहाँ से आप लोग मान लीजिए किसी भी ईयर का डाल रहे हैं तो यहाँ से पहले 2015 पे यहाँ पे टच करेंगे, यहाँ पे 2015 है, ठीक है, तो इस पे टच करेंगे, 2015 पे टच करेंगे तो आप लोग जिस भी ईयर का चाहेंगे वो आ जाएगा। फिर उसके बाद ये जनवरी पे टच करेंगे तो आप लोग ऐसे करके इसको आगे कर सकते हैं। मान लीजिए मैं कोई भी डेट ले ले रहा हूँ, उसके बाद इसमें यहाँ पे सेट करके है, सेट करके यहाँ पे सेट में क्लिक कर देंगे, फिर आपको जो डेट ऑफ बर्थ है वो सेट हो जाएगा। फिर आप कौन से कास्ट से आते हैं उसको कास्ट यहाँ पे फिल करना होगा, general, S T, S C, O B C, आप जो भी कास्ट से आते हैं आप लोग वहाँ पे फिल कर दीजिए, ठीक है। फिर आप लोग जो पहले पास किए थे प्रीवियस क्लास जो पास आउट हुए हैं वो हिंदी मीडियम से किए हैं कि इंग्लिश मीडियम, जाहिर सी बात है आप लोगों को इंग्लिश मीडियम डालना होगा, क्योंकि हिंदी मीडियम के बच्चों को इंग्लिश मीडियम के स्कूलों में Admission नहीं मिलता है, ठीक है। अब जहाँ से आप लोग पास हुए तो वहाँ पर ग्रेड सिस्टम था कि परसेंटेज, जैसे कि आप सीबीएसई बोर्ड में ग्रेड होता है और परसेंटेज जो सीजी बोर्ड है उसमें होता है, तो हम लोग परसेंटेज डाल लेते हैं। यहाँ पे आप लोग जितना अपना आपका परसेंटेज है वो डाल लेंगे, ठीक है। फिर उसके नीचे आएंगे, आप बीपीएल कैटेगरी से आते हैं कि नहीं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप, आप बीपीएल राशन कार्ड आपके पास है तो आप ज़रूर यस करें, ठीक है। अगर नो करते हैं तो आपकी चांसेस कम रहेंगी सिलेक्शन होने की। अब अगर आपका जो फाइनेंशियली वीकर, मतलब कि आप लोग का जो आय है वो कम रहता है, तो यहाँ पे आप लोग यस कर देंगे और इसमें यस करना ही चाहिए आपको। यहाँ पे आप लोग अपनी आय एक साल में आप लोग कितना, आपके पेरेंट्स चाहें आप लोग कितना कमा लेते हैं उसको यहाँ पे फिल करेंगे, जितना भी आप लोग एक साल में कमा लेते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे आप अपना एड्रेस डालेंगे, यहाँ पे आप लोग अपना एड्रेस डालेंगे। यहाँ पे एड्रेस डालने के बाद फुल एड्रेस लिखेंगे। यहाँ पे, यहाँ पे फुल एड्रेस लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है। यहाँ पे फुल एड्रेस आपको लिखना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे पिन कोड अपना डालेंगे, ठीक है। यहाँ पे जो भी आपका pin code, area pin code होगा वो डालेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे आप लोगों को पासपोर्ट साइज एक फ़ोटो अपलोड करना होगा जो कि सौ के बी का होगा। फिर यहाँ पे जो ओ टी पी आया था उसको यहाँ पे इंटर करेंगे। जैसे ही आप लोग यहाँ पे ओ टी पी इंटर करेंगे उसके बाद यहाँ पे देखिए लास्ट में लिखा हुआ है apply for admission on suggest, ठीक है। जैसे ही इस पे ओके करने करेंगे आप, ओके करने के बाद आपका फॉर्म फिल हो जाएगा। आप लोग को सामने ऊपर में एक प्रिंट का ऑप्शन दिया होगा, उस ऑप्शन पे क्लिक करके आप लोग फॉर्म को प्रिंट कर सकते हैं और अपने नज़दीकी जो भी स्कूल में Admission के लिए फॉर्म फिल किए थे वहाँ पे ले जाके जमा कर सकते हैं। किसी भी प्रॉब्लम का अगर आपको सॉल्यूशन चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बोल सकते हैं, मैं तुरंत आप लोगों को उसका जवाब दूंगा ताकि आप लोगों को फॉर्म भरने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और स्वामी आत्मानंद से जुड़ी हुई जो भी आप लोगों का Admission हुआ नहीं हुआ कैसे पता चलेगा, लॉटरी कब तक निकलेगी, कैसे पता करें कि Admission हो रहा है या नहीं हो रहा है, इन सभी की जानकारी के लिए आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जैसे ही ये प्रोसेस स्टार्ट हो मैं तुरंत आप तक पहुंचाने की कोशिश करूं और आपको वो पता चल जाए और आप आसानी से Admission ले पाए, ठीक है। किसी भी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए आप कमेंट्स कर सकते हैं, कोई भी इसमें आप लोगों को इशू आता है कुछ भी तो आप कमेंट्स कर सकते हैं। धन्यवाद।